सभी को नमस्कार। बीएससी सेकेंड ईयर के मैथमेटिकल फिजिक्स के पेपर में हम बात कर रहे थे बाउंड्री वैल्यू प्रॉब्लम्स के बारे में, ठीक है, जिसमें हमने कुछ एप्लीकेशन, एक टॉपिक हमने पढ़ा था कि Laplace equation in Cartesian coordinates, ठीक है। आज इसी बाउंड्री वैल्यू प्रॉब्लम्स में नई एप्लीकेशन हम पढ़ेंगे जिसका नाम है Laplace equation in spherical coordinates. तो हम बात करेंगे किसके बारे में, Laplace equation in spherical coordinates, ठीक है। देखो बाउंड्री वैल्यू प्रॉब्लम्स में हमने जो मेथड डिस्कस किया था प्रॉब्लम को सॉल्यूशन निकालने के लिए, वो मेथड कौन सा था हमारे पास, method of separation of variable. यानी हमें जो भी फंक्शन हमें डिफाइन करना था उस फंक्शन जिन जिन वेरिएबल्स के ऊपर डिपेंड करता है उन वेरिएबल्स का हमें क्या करना था, अलग अलग फंक्शन मानना था। उस फंक्शन को जो भी डिफरेंशियल इक्वेशन जिसका हम सॉल्यूशन निकाल रहे थे उसके अंदर पुट करके हमें क्या करना था, उसकी वैल्यूज़ यानी उसके लिए अलग अलग वेरिएबल्स की अलग अलग डिफरेंशियल इक्वेशन बनानी थी और फिर उनका सॉल्यूशन हमें डिफाइन करना था। तो सेम इसी तरीके से हम निकालेंगे Laplace equation in spherical coordinates. देखो Laplace equation हम क्या कहते हैं, लाप्लासियन ऑपरेटर है वो डिफाइन किया जाता है किससे, डेल स्क्वायर से। <coughs> वैल्यू आ गई हमारे पास, कोई फंक्शन ले लिया सपोज that अपन ने साई, साई फंक्शन हो गया। spherical coordinates कौन से होते हैं, r theta and phi equals to value आ गई ज़ीरो के बराबर। ये इक्वेशन कहलाती है कौन सी equation, Laplace equation. Del square जो है, ये डेल स्क्वायर क्या कहलाता है, लाप्लासियन ऑपरेटर कहलाता है। अब इस डेल स्क्वायर की वैल्यू हमने यूनिट फर्स्ट में, ध्यान हो तो यूनिट फर्स्ट में हमने कैलकुलेट की थी। डेल स्क्वायर की वैल्यू spherical coordinate सिस्टम में one upon r square del upon del r, r square del upon del r, ठीक है, प्लस में वैल्यू आ गई one upon r square sine theta del upon del theta और वैल्यू आ गई sine theta del upon del theta, plus में वैल्यू आ गई one upon r square sine square theta del two upon में वैल्यू आ गई डेल फाई स्क्वायर। ये तो वैल्यू आ गई किसकी, डेल स्क्वायर की, लाप्लासियन ऑपरेटर की। और यहाँ हमारे पास फंक्शन क्या है, जो पोटेंशियल है आर थीटा और फाई इक्वल्स टू वैल्यू आ गई ज़ीरो के बराबर, ठीक है। अब साई जो फंक्शन है, जो पोटेंशियल है, spherical coordinates की हम बात कर रहे हैं, फंक्शन है किसका, आर थीटा और फाई का। तो सेपरेशन ऑफ वेरिएबल में हमें क्या करना है, हमें आर का फंक्शन अलग बनाना है, थीटा का फंक्शन अलग बनाना है और फाई का फंक्शन अलग बनाना है। जैसे सपोज मैंने कह दिया स्मॉल आर का फंक्शन कैपिटल आर है, <coughs> एच मैंने एक फंक्शन ले लिया किसका, फाई का ले लिया और एक फंक्शन और ले लिया, सॉरी एच अपन ने फंक्शन ले लिया किसका, थीटा का, और टी अपन ने फंक्शन ले लिया किसका, फाई का, ठीक है। अब इस साई आर थीटा फाई की वैल्यू, जैसे इसको दे दिया मैंने इक्वेशन नंबर वन दे दिया। अब इस साई आर थीटा फाई की वैल्यू अगर मैं इस इक्वेशन में पुट करूं तो पहली जो टर्म है इसमें डिफरेंशिएशन किसके कोरस्पॉन्डिंग है, आर के कोरस्पॉन्डिंग है ना, स्मॉल are के कोरस्पॉन्डिंग है। स्मॉल are के कोरस्पॉन्डिंग है तो इसका मतलब क्या होगा, थीटा और फाई ये दोनों टर्म किधर आ जाएंगी, इससे बाहर आ जाएंगी, और डिफरेंशिएशन सिर्फ किसका आएगा, आर का आएगा। ऐसे ही थीटा के कोरस्पॉन्डिंग है डिफरेंशिएशन किसका होगा, सिर्फ एच का होगा। फाई वाले टर्म में तो डिफरेंशिएशन सिर्फ किसका होगा, फाई का होगा। तो पहली टर्म में अगर मैं इक्वेशन वन और टू को अगर दोनों को ज्वाइन करूं तो देखो इक्वेशन क्या बनेगी, H as a function of theta, T as a function of phi, ये दोनों तो डिफरेंशिएशन से क्या हो जाएंगे, बाहर आ जाएंगे, ठीक है। फिर वैल्यू आ गई डेल अपॉन वैल्यू आ गई del R, R square, del upon value आ गई डेल आर, और यहाँ क्या आ गया, कैपिटल आर आ गया, प्लस में वैल्यू आ गई, क्या बन गया, आर और टी बाहर निकाल लें, अपॉन वैल्यू आ गई R square sine theta, del upon value आ गई del theta sine theta, del H upon value आ गई डेल थीटा, प्लस में वैल्यू आ गई one upon R square sine square theta, del two upon value आ गई डेल फाई स्क्वायर, फाई वाली टर्म कौन सी है, टी है, तो बाहर क्या आ जाएगा, आर और एच दोनों डिफरेंशिएशन डिफरेंशिएशन से बाहर आ जाएंगे, इक्वल्स टू वैल्यू कितनी आ गई, ज़ीरो आ गया, ठीक है। अब इसी टर्म को हम क्या कह सकते हैं, देखो हमें क्या करना है, आर की टर्म हमें अलग बनानी है, थीटा की टर्म हमें अलग बनानी है और फाई की टर्म हमें अलग बनानी है। तो पहली बात तो वन अपॉन are square तीन टर्म में कॉमन आ जाएगा, कॉमन आकर इक्वल्स टू ज़ीरो है, हटा दें इसको। इस पूरी इक्वेशन में यदि मैं डिवाइड कर दूं किससे, आर एच टी का भाग देने पर, on dividing with R H and T, तीनों से अगर मैं डिवाइड कर दूं देखो फंक्शन क्या बनेगा, वन अपॉन वैल्यू आ गई आर, एच और टी कैंसिल हो जाएंगे फर्स्ट टर्म में, del upon del R value आ गई R square, del R upon value आ गई डेल आर, प्लस में वैल्यू आ गई, इसमें क्या कैंसिल हो जाएगा, आर और टी कैंसिल हो जाएंगे, तो वन अपॉन वैल्यू आ गई H sine theta del upon del theta, value आ गई sine theta del H upon value आ गई डेल थीटा आ गया, प्लस इस टर्म में क्या कैंसिल होगा, आर और एच कैंसिल हो जाएंगे, तो वन अपॉन वैल्यू आ गई टी, वैल्यू आ गई sine square theta, del two T upon value आ गई del phi square equals to value आ गई ज़ीरो। इसको दे दिया अपन ने इक्वेशन नंबर थर्ड, ठीक है। अब इस इक्वेशन में हम कह सकते हैं कि जो फर्स्ट टर्म है फर्स्ट जो टर्म है, फर्स्ट टर्म है ये किसको मेंशन कर रही है, ये सिर्फ स्मॉल are का फंक्शन है ना, सिर्फ स्मॉल are का फंक्शन है। जिस तरीके से हम कहते हैं एक्स वाई और जेड <coughs> तीनों इंडिपेंडेंट कोऑर्डिनेट्स होते हैं, वैसे ही आर, आर थीटा और फाई भी कैसे हैं, इंडिपेंडेंट कोऑर्डिनेट्स हैं। तो इसका मतलब स्मॉल are की वैल्यू में अगर चेंज होगा तो थीटा और फाई की वैल्यू में कोई भी चेंज नहीं होगा। क्यों? क्योंकि these are independent variables. तो by the method of separation of variable या सेपरेशन ऑफ वेरिएबल मेथड से हम क्या कर सकते हैं, इस टर्म को किसी कांस्टेंट के इक्वल लिख सकते हैं। तो वैल्यू आ गई, इसको मैंने क्या लिख दिया, one upon R, del upon a value आ गई डेल आर, वैल्यू आ गई R square, del R upon a value आ गई del R equals to constant हमने डिफाइन कर दिया इसके लिए L into L plus one, ठीक है। अब ये term L into L plus one के इक्वल हमने क्यों डिफाइन की, क्योंकि यदि L into L plus one जहाँ हम कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम पढ़ते हैं, या हम कहें कि एंगुलर मोमेंटम्स को जहाँ हम डिफाइन करते हैं उसकी आइगन वैल्यूज़ को हम जहाँ डिफाइन करते हैं, तो वहाँ एल स्क्वायर जो है या एंगुलर मोमेंटम ऑपरेटर है उसकी आइगन वैल्यू किसकी टर्म में आती है, L into L plus one की टर्म में आती है, ठीक है। और ये जो टर्म इसके आगे वाली जो टर्म आ रही है, ये टर्म बेसिकली हमारे पास किसको मेंशन करती है, अगर इसको अपन और फर्दर सॉल्व करें तो ये टर्म बेसिकली किसकी टर्म में आती है, एंगुलर मोमेंटम कंपोनेंट्स को कैलकुलेट करने के लिए काम में आती है। इसलिए हम कांस्टेंट क्या डिफाइन कर रहे हैं, L into L plus one. L है वो हमारे पास क्या हो गया, कांस्टेंट हो गया। तो इसी टर्म को मैं क्या लिख सकता हूँ, देखो डेल अपॉन ए वैल्यू आ गई डेल आर, वैल्यू आ गई R square, del R upon A value आ गई del R equals to value आ गई L into L plus one और इंटू वैल्यू आ गई कैपिटल ऑफ <coughs> आर, ठीक है। डिफ्रेंशिएशन करते हैं इसका, तो पहली टर्म का multiplication del two capital R upon A value आ गई del R square plus value आ गई two R, del R upon A value आ गई डेल आर, फिर लेफ्ट हैंड साइड में ले आए minus L into L plus one into value आ गई आर इक्वल्स टू वैल्यू आ गई ज़ीरो आ गया। तो ये हमारे पास एक आर के टर्म में एक डिफरेंशियल, डिफरेंशियल इक्वेशन आ गई, ठीक है। अब लास्ट जो यूनिट थर्ड हमने पढ़ी थी जहाँ हमने स्पेशल फंक्शंस की हमने बात की थी, वहाँ हमने कहा था कि भाई वो डिफरेंशियल इक्वेशन है, हमने कहा था P naught x Y double dash plus P one x Y dash plus value आ गई पी टू एक्स और वैल्यू आ गई वाई इक्वल्स टू ज़ीरो है। तो हमने कहा था कि यदि एक्स इक्वल्स टू ए पर P zero x equals to अगर ज़ीरो है, है ना, एक्स इक्वल्स टू ए पर P zero x equals to zero, तो एक्स इक्वल्स टू ए कौन सा पॉइंट कहलाएगा, उसका सिंगुलर पॉइंट कहलाएगा। और यदि एक्स इक्वल्स टू ए पर पी जीरो एक्स अगर does not equals to zero है तो एक्स इक्वल्स टू ए कौन सा पॉइंट कहलाएगा, उसका ऑर्डिनरी पॉइंट कहलाएगा। सेम उसी तरह तो हमने क्या कहा था कि सॉल्यूशन आप क्या डिफाइन करोगे, समीशन आ गया, वैल्यू आ गई A R x minus A raise to power value आ गई आर, डिफाइन किया था ऑर्डिनरी पॉइंट के लिए। और अगर हम सिंगुलर पॉइंट की बात करते हैं तो पावर एम प्लस आर है ना, जो एम जो वो क्या थी एक्स माइनस ए की हमारे पास मिनिमम पावर थी। तो इसका सॉल्यूशन अगर मैं डिफाइन करूँ तो इसका सॉल्यूशन मैं लिख दिया आर इक्वल्स टू वही सीरीज सॉल्यूशन की टर्म में वैल्यू आ गई A R raise to power alpha, summation आ गया किसके ऊपर, समीशन आ गया बेसिकली अल्फा के ऊपर। जो भी वैल्यूज़ हमारे पास आएंगी वो वैल्यू हम इसके लिए कैलकुलेट कर सकते हैं। तो अगर मैं देखो इसका डिफरेंशिएशन करूँ एक बार, डेल आर अपॉन वैल्यू आ गई डेल आर, तो वैल्यू आ गई ए अल्फा R is to power alpha minus one, ठीक है। इसी तरीके से अगर वैल्यू निकालूं del two R upon value आ गई डेल आर स्क्वायर, तो इक्वल्स टू वैल्यू कितनी आ गई A alpha alpha minus one R is to power value आ गई अल्फा माइनस टू, ठीक है। तो जो भी हमारे पास डिफरेंशियल इक्वेशन थी, है ना, यही थी ना इक्वेशन नंबर थ्री, इस इक्वेशन थ्री में हम क्या करेंगे, इस इक्वेशन को पुट कर दें, तो इक्वेशन थ्री में पुट करें तो इक्वेशन थ्री क्या, इक्वेशन थ्री के बाद इसको देता हूँ मैं इक्वेशन नंबर फोर, है ना। तो इक्वेशन फोर थी हमारे पास R square del two R upon value आ गई del R square plus twice small R del R upon value आ गई डेल आर माइनस वैल्यू आ गई L into L plus one into value आ गई आर इक्वल्स टू ज़ीरो, ठीक है। इस इक्वेशन में यदि मैं इसे पुट करूँ तो देखो वैल्यू क्या बनेगी, वैल्यू आ गई आर स्क्वायर, फिर वैल्यू आ गई ए आ गया, अल्फा आ गया, alpha minus one R is to power alpha minus two plus value आ गई टू आर, वैल्यू आ गई ए अल्फा और वैल्यू आ गई ए अल्फा और वैल्यू आ गई R is to power alpha minus one minus value आ गई L into L plus one, value आ गई A R is to power alpha equals to value आ गई ज़ीरो आ गया, ठीक है। यानी वैल्यू आ गई अल्फा आर, आर का स्क्वायर है, ये कैंसिल हो गया, आर से एक पावर ये कैंसिल हो गई, तो वैल्यू कितनी बनी alpha into alpha minus one plus value आ गई ट्वाइस अल्फा माइनस वैल्यू आ गई L into L plus one और R is to power alpha A R is to power alpha क्या आ गया, कॉमन आ गया, इक्वल्स टू वैल्यू हो गई ज़ीरो। तो ये term A R is to power alpha तो सॉल्यूशन है हमारा, ये तो ज़ीरो हो नहीं सकता, तो वैल्यू क्या बनी alpha into alpha minus one plus twice alpha minus L into L plus one equals to value आ गई ज़ीरो आ गया। Alpha square minus alpha plus twice alpha minus L into L plus one equals to value आ गई zero, alpha square plus alpha minus L square minus L equals to value आ गई ज़ीरो आ गया। या इसको क्या लिख दूँ मैं, alpha square minus L square plus में वैल्यू आ गई alpha minus L equals to value आ गई ज़ीरो, यानी वैल्यू आ गई अल्फ़ा प्लस एल और अल्फ़ा माइनस एल प्लस में वैल्यू आ गई alpha minus L equals to value आ गई ज़ीरो आ गया। तो यानी अल्फ़ा माइनस एल अपन कॉमन निकाल लें तो वैल्यू आ गई alpha plus L plus one equals to value आ गई ज़ीरो। तो दो वैल्यू आ गई alpha minus L equals to zero या alpha plus L plus one equals to zero आ गया, या अल्फ़ा इक्वल्स टू वैल्यू आ गई, एक तो वैल्यू आ गई एल और एक अल्फ़ा इक्वल्स टू वैल्यू आ गई माइनस एल माइनस वन, यानी अल्फ़ा इक्वल्स टू वैल्यू आ गई minus of L plus one. तो सॉल्यूशन हमने कहा आर इक्वल्स टू वैल्यू थी A R is to power alpha, तो समेशन दो वैल्यू आ रही है तो उसको मैंने क्या लिख दिया, इसका सॉल्यूशन मैंने डिफाइन कर दिया A R is to power, एक तो वैल्यू कितनी बनी, एक तो वैल्यू आई एल के बराबर और दूसरी value I minus L plus one के बराबर। तो A R raise to power L plus में वैल्यू आ गई B L R raise to power minus L plus one. ये दो कांस्टेंट ले लिए हमने और समीशन आगे डिफाइन कर देंगे हम आगे दोबारा। इक्वेशन नंबर दे दिया अपन ने इसको फाइव, ठीक है। तो जो हमारे पास जो इक्वेशन फोर आई थी उस इक्वेशन फोर में हमने क्या किया था, जो टर्म थी, टर्म कितनी थी हमारे पास, वैल्यू थी वन अपॉन वैल्यू थी capital R del upon del R, R square del R upon value आ गई डेल आर, किसके बराबर लिया था हमने, L into L plus one के बराबर लिया था। कौन सी इक्वेशन में, इन इक्वेशन थ्री में, ठीक है। तो इक्वेशन थ्री में देखो वैल्यू कितनी आ गई, अब L into L plus one रख दूँ उसकी जगह, तो वैल्यू आ गई L into L plus one plus value आ गई one upon H sine theta del upon del theta sine theta del H upon value आ गई डेल थीटा प्लस में वैल्यू आ गई one upon T sine square theta del two T upon value आ गई del phi square equals to value आ गई ज़ीरो। या इस पूरी इक्वेशन को अब देखो ये टी किसका फंक्शन है, फाई का फंक्शन है, पूरी इक्वेशन को यदि अपन साइन स्क्वायर थीटा से मल्टीप्लाई कर दें तो साइन स्क्वायर थीटा यहाँ कैंसिल हो जाएगा, तो लास्ट वाली जो टर्म है, लास्ट वाली टर्म सिर्फ फंक्शन बन जाएगी किसका, फाई का फंक्शन बन जाएगी। तो मैं क्या करूँ, इस इक्वेशन को मैंने ऐसा लिख दिया L into L plus one sine square theta plus में वैल्यू आ गई <coughs> sine theta upon H del upon del theta sine theta del H upon del theta plus में वैल्यू आ गई one upon T del two T upon value आ गई del phi square equals to value आ गई ज़ीरो, ठीक है। इसको दे दिया सपोज मैंने इक्वेशन नंबर सिक्स दे दिया। तो अब इक्वेशन सिक्स की ये जो टर्म है, ये टर्म फंक्शन है किसका, फाई का फंक्शन है, और फाई कैसा वेरिएबल है, इंडिपेंडेंट वेरिएबल है। तो method of separation of variable क्या कहता है कि इस टर्म को हम किसी कांस्टेंट के इक्वल मान सकते हैं ना। तो हमारे पास जो टर्म बनी, टर्म क्या बनी, वन अपॉन ए वैल्यू आ गई कैपिटल टी, वैल्यू आ गई del two T upon a value आ गई del phi square equals to equals to एक कांस्टेंट मान लें हम, तो कांस्टेंट हमने ले लिया suppose that minus of M square है ना, क्योंकि एक्सपोनेंशियल फंक्शन होगा वो इसको क्या करेगा, सेटिस्फाई करेगा। तो जैसे एक प्लेन वेव का सॉल्यूशन लूँ जिसमें कहूँ कि टी इक्वल्स टू मैं ले लिया e raise to power iota m phi ले लिया है ना, e raise to power iota m phi अगर लेता हूँ तो <coughs> आयोटा एम फाई क्या करेगा, इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा, है ना। तो उसी तरीके से हमने इसका सॉल्यूशन डिफाइन कर दिया। वैल्यू कितनी आ गई, del two T upon value आ गई डेल फाई स्क्वायर प्लस में वैल्यू आ गई m square T equals to value आ गई ज़ीरो आ गया। या टी की जो वैल्यू है वो कितना लिख दूँ, सॉल्यूशन क्या आ गया, e raise to power plus minus iota m phi, और कोई भी एक कांस्टेंट मैंने इसके साथ डिफाइन कर दिया, ठीक है। तो अब मैं कहूँ जो इक्वेशन नंबर सिक्स थी हमारी, है ना, इक्वेशन नंबर सिक्स थी, इक्वेशन नंबर सिक्स में इस टर्म की जगह हमने कितना रखा, माइनस ऑफ एम स्क्वायर रखा। तो इक्वेशन सिक्स देखो क्या बन जाएगी, फ्रॉम इक्वेशन सिक्स We have sine theta upon h del upon del theta sine theta del h upon del theta minus value आ गई एम स्क्वायर प्लस वैल्यू आ गई L into L plus one into sine square theta equals to value आ गई ज़ीरो आ गया। ठीक है, या इसी टर्म को अपन थोड़ा सा और सॉल्व करके लिख दें। वैल्यू क्या बन गई, साइन थीटा आ गया, वैल्यू आ गई डेल अपॉन वैल्यू आ गई del theta sine theta del h upon del theta plus में वैल्यू आ गई L into L plus one into sine square theta minus value आ गई एम स्क्वायर इंटू वैल्यू आ गई एच इक्वल्स टू वैल्यू आ गई ज़ीरो आ गया। तो ये हमारे पास डिफरेंशियल इक्वेशन आ गई अब किसके टर्म में, थीटा के टर्म में। इसको दे दिया अपन ने इक्वेशन नंबर सेवन। दो वैल्यू हमने कैलकुलेट कर ली, आर इक्वल्स टू वैल्यू हमने कह दी कि value A L R is to power L plus B L R is to power minus L plus one. T, T किसका फंक्शन है, फाई का फंक्शन है। आर किसका फंक्शन था, स्मॉल आर का। तो स्मॉल आर और फाई के लिए हमने इक्वेशंस को सॉल्व कर लिया। अब हमें सॉल्व करना है कौन सी इक्वेशन को, जो इक्वेशन किसके लिए है, थीटा के लिए। ठीक है, तो जल्द मिलते हैं नई वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच।